सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Career Gyan पर। दोस्तों एक बार फिर हम आपके लिए स्वास्थ्य विभाग की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, Health Department के अंतर्गत यहां पर सीधी भर्ती होने जा रही है। Staff Nurse के खाली पदों को भरने के लिए यहां पर बम्पर भर्ती होगी। इस भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कोई एग्जाम भी नहीं देना होगा और न ही कोई आवेदन शुल्क जमा कराना होगा। बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया के वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल नोटिस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ये भर्ती होने जा रही है, जहां पर पोस्ट का नाम है Staff Nurse। Staff Nurse की इस पोस्ट के लिए यहाँ पर 540 वैकेंसीज हैं, जिनको भरने के लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट का कम से कम बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है, प्लस उनके पास जीएनएम का डिप्लोमा या फिर बीएससी की डिग्री नर्सिंग के अंदर होनी जरूरी है इस भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए। आयु सीमा आपकी मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 40 साल रखी गई है। सैलरी आपको 14,000 से 60,500 के बीच में प्रति माह के रूप में प्रोवाइड करा दी जाएगी। फीस आपको इस भर्ती पर जमा नहीं करानी है, बिल्कुल फ्री आप आवेदन कर सकते हो। सिलेक्शन की अगर बात करें तो सिलेक्शन यहाँ पर कैंडिडेट का इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सीधी भर्ती है, बिना किसी एग्जाम के, केवल इंटरव्यू के आधार पर यहाँ पर आपके सिलेक्शन का डिसीजन लिया जाएगा। ऑनलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। वेबसाइट है D H S dot Assam dot G O V dot in. Job location Assam है, ऑल इंडिया में आप कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट 17 अक्टूबर 2020 है। तो दोस्तों ये थी स्वास्थ्य विभाग की इस भर्ती की पूरी जानकारी। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ को ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है, यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो। जैसे कि क्या पोस्ट का नाम है, कितनी उसके लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या आपकी मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितनी सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी और कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, ये पूरी डिटेल यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराई गई है। साथ ही साथ आप आयु सीमा और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिटेल भी यहीं से चेक कर सकते हो।
और यहाँ से पूरी डिटेल चेक करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट के इसी पेज पर प्रोवाइड कराया गया है। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए Apply Online का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल खुल जाएगा। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए directorate of health services Assam का ऑनलाइन पोर्टल है। यहाँ से आप इस भर्ती के लिए सिंपली ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों, अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।